नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सबका स्वागत है iSchool में। आज जिस विषय पे हम चर्चा करने वाले हैं वो है ओल्ड एज होम यानी कि वृद्धाश्रम। आज हमारे देश में हर कोने में, बड़ा शहर हो या छोटे गांव हो, हम ये देख रहे हैं कि नया नया वृद्धाश्रम खुल रहे हैं, यानी कि old age homes. Old age homes का जो नया नाम है वो है retirement homes. Retirement home upper class या क्लास ए जो एम्प्लॉयज़ होते हैं वो लोग का रिटायरमेंट में अपने बच्चों से दूर, रिटायरमेंट के टाइम में जब वो बूढ़े हो जाते हैं, वो रहने का जो सेटअप बनाते हैं उसको रिटायरमेंट होम्स बोलते हैं। आजकल बहुत सारे retirement homes all over India level में खुल रहा है। द हिंदू न्यूज़पेपर का एक सर्वे हुआ था रिसेंटली, अभी एक महीने पहले, उसमें ये बताया जा रहा है कि कोरोना के टाइम में भी ये old age homes का बहुत डिमांड बढ़ रहा है, रिटायरमेंट होम्स का डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है। अभी तो ये आलम है कि रिटायरमेंट होम्स छोड़िए, अभी तो रिटायरमेंट villages खुल रहे हैं। हमारा जो कल्चर है वो हमें सिखाता था कि बड़ों का आदर करना चाहिए, माता पिता गुरु को भगवान के समान मानना चाहिए। लेकिन हम आज क्या देख रहे हैं, माँ बाप जैसे ही बूढ़े हो जाते हैं वो बच्चों पर एक बोझ बन जाता है, और बच्चे पैसे वाले हैं तो उनको वृद्धाश्रम या ओल्ड एज होम में छोड़ देते हैं, नहीं तो कहीं मंदिरों में छोड़ के भाग जाते हैं। क्या ये बच्चों की गलती है या माँ बाप के सिखाने में कुछ कमी रहा है? बच्चे वो नहीं सीखते जो हमें उनको सिखाते हैं, वो वो सीखते हैं जो हम करते हैं, वो बड़ों को कॉपी करते हैं, बड़ों का वो नकल करते हैं। तो हमें ध्यान देना पड़ेगा कि हम क्या बोल रहे हैं और क्या कर रहे हैं। आज अक्सर हर घर में देखा जाता है कि पति पत्नी अपने भाई के बारे में, पति अपने भाई या बहन के बारे में बुराई करते हुए, तो ये बच्चों के सामने जब वो बुराई करते हैं तो बच्चे जो बच्चे हैं वो भी आपस में भाई या बहन भाई का रिश्ता निभा रहे होंगे, तो उनमें उस रिश्ते का कोई महत्व ही नहीं रहेगा। अक्सर यही देखा जा रहा है कि प्रॉपर्टी से रिलेटेड ही ऐसे जो बुराइयाँ करते हैं, भाई बहन आपस में जो बुराई करते हैं वो प्रॉपर्टी रिलेटेड होता है। तो बच्चों के दिमाग में एक बात बैठ जाता है कि प्रॉपर्टी ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है रिश्ते से बढ़कर। दूसरा जो सबसे बड़ा समस्या जो आज हम देख रहे हैं वो है कि जो बच्चे हैं वो छोटा सा गलती कर देता है। मान लो कि माँ के हाथ से मोबाइल लिया तो गिर गया, नीचे से टूट गया, या गाड़ी में या किसी चीज़ में कोई भी मूल वस्तु में जरा सा खरोच लग जाता है तो माँ बाप उसके ऊपर ऐसे चिल्लाता है कि जैसे मानो कि बच्चों से ज़्यादा कीमती वो सामान है। जब आप इस तरह से चिल्लाएंगे या आप इस तरह से बच्चों को डांटेंगे, उनके मन में ये बात बैठ जाएगा कि मेरे प्यार से ज़्यादा मेरे माँ बाप को उस जो वस्तु था उसका मूल्य ज़्यादा है।
तो ये बच्चों पर काफ़ी गहरा एक सदमा होगा और ये इसी सदमे के साथ बच्चे आगे जाएगा, इसी सीख सबक के साथ बच्चे आगे जाएगा। वो हमेशा वस्तु को मूल्य देंगे, प्यार को मूल्य कम देंगे। नया पीढ़ी में कि माँ बाप जो है मोबाइल पे ज़्यादा टाइम लगे रहते हैं, बच्चे खेलते भी हैं उनके तरफ ध्यान नहीं देते हैं, ना बच्चों के साथ बैठ के कोई मूवी देखता है या मजाक करता है या कुछ भी खेलते भी नहीं है आजकल। आजकल बच्चों को दिया है लैपटॉप दे देते हैं या मोबाइल दे देते हैं, आप बैठो पढ़ाई करो। ऑनलाइन आजकल पढ़ाई का सिस्टम शुरू हो गया है, ऑनलाइन में बैठा देते हैं और माँ बाप जो है अपने ही दुनिया में लगे रहते हैं, मोबाइल पे दोस्तों से चैटिंग करना, दूसरा सही सारा काम करना। तो यहाँ पे बच्चे जो है वो एक अकेलेपन में जाता है, उनके अंदर प्यार मोहब्बत, माँ बाप के प्रति जो रिलेशन जो पहले टाइम में हुआ करता था वो सब खत्म हो जाता है। दूसरा जो हमसे पहला जो पीढ़ी था वो भी यही करते थे, बच्चों को यही सिखाते थे कि पढ़ो बच्चे पढ़ो और पढ़कर कोई नौकरी ले लो, कोई अच्छा बड़ा बनो, बड़ा इंसान बनो। तो वहाँ पे वो मूल्य पे नहीं ध्यान देते थे, वो बोलते थे कि वस्तुओं पर उनको बड़ा बनना था, बड़ा गाड़ी खरीदना, बड़ा बंगला खरीदना है, बड़ा पैसा कमाना है। तो जब उनके नज़र फोकस उसी में हो जाता है तो उनको माँ बाप के प्रति जो प्यार है, उनका सेवा है, वो सब खत्म हो जाता है। उनका फोकस जो माँ बाप ने उनको दिया है, उन्होंने नहीं लिया है, माँ बाप ने उनको ये दिया है कि आपको फोकस करना है, पढ़ो पढ़ो बस और हासिल करो। सिर्फ वो हासिल करने के भागदौड़ में लगे रहते हैं और बाकी सारे चीज़ भूल जाते हैं। वो अपना एक परिवार बना लेते हैं और उस परिवार में जो है माता पिता का कोई स्थान नहीं रहता है। वजह क्या है कि हम बच्चों को जो है संपूर्ण शिक्षा या संपूर्ण स्वास्थ्य नहीं दे पाते हैं। ये संपूर्ण स्वास्थ्य आखिर क्या है? संपूर्ण स्वास्थ्य या समग्र स्वास्थ्य जो है आज के स्कूलों में या घरों में बच्चों को नहीं मिल रहा है। समग्र स्वास्थ्य में, में शारीरिक, भावनात्मक, मानसिक, सोशल यानी कि समूह से रिलेटेड, स्पिरिचुअल यानी कि आध्यात्मिक, इन सारे तत्वों का ज्ञान होना चाहिए। उन ज्ञानों से हमारा जो ताकत बनता है या हमारा स्वास्थ्य बनता है उसको हम holistic health बोलते हैं। आज के स्कूलों में जो पढ़ाई होता है वो सिर्फ जॉब के लिए, नौकरी मिलने के लिए, पैसे कमाने के लिए, गाड़ी खरीदने के लिए, बड़े उपलब्धि पाने के लिए ही होता है। वहाँ पे इन तत्वों का जो समग्र स्वास्थ्य है उन तत्वों का ऊपर कोई पढ़ाई नहीं होता है। ये आज का सबसे बड़ा हमारा दुर्विधि है। क्या हमारे बच्चों को सिर्फ पैसे कमाने के लिए, नौकरी पाने के लिए जो पढ़ाई होता है सिर्फ उसी पढ़ाई में ध्यान देना चाहिए? हम आजकल स्कूलों में भेजते हैं, ट्यूशन कराते हैं, सब उसी काम के लिए, पैसा कमाने या नौकरी के लिए। हमें उसके साथ बच्चों को आध्यात्मिक ज्ञान भी देना बहुत ज़रूरी है। मंदिरों में जाना, मस्जिद, गिरजाघर में जाना, वहाँ पे आध्यात्मिक ज्ञान लेना, आध्यात्मिक लोगों से परिचय करना, उनसे बातचीत करना। जो बच्चों को आज एजुकेशन दे रहे हैं, जो हमें उनको जो हम विद्या दे रहे हैं वो पूर्ण नहीं है, अपूर्ण विद्या है। सिर्फ और सिर्फ एक लक्ष्य के लिए हम उनको पढ़ा रहे हैं, वो है नौकरी या पैसे कमाने के लिए। इसके अलावा जो तत्व हमने डिस्कस किए holistic health में, संपूर्ण समस्त स्वास्थ्य में जो तत्वों को हमने पढ़ा है उसके बारे में आजकल के बच्चों को बिल्कुल ज्ञान नहीं है। हमें अपनी कमज़ोरियों को, हमारी कमियों को पहचानना है, उसमें सुधार लाना है, बच्चों के साथ समय बिताना है। हम कितने भी व्यस्त हैं अपने काम में, मोबाइल में, वीडियो देखने में, सब में व्यस्त हैं, लेकिन हमारे बच्चों को भी हमें समय देना है, उनके साथ बैठ के उनके साथ बातचीत करना है, एक हो सके तो एक मूवी देखना है और उनके साथ खेलना है। समय सबके लिए निकालना पड़ेगा। जो आप आज बोएंगे वो ही आप कल पाएंगे। अगर आपने आज अपने बच्चों को प्यार नहीं दिया तो कल आपको शायद वो प्यार नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो प्यार का असली मतलब ही नहीं समझ पाएगा। मुझे आशा है कि आप लोग को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। आपको अगर पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा। अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much for watching my videos. Thank you all.